हेलो प्यारे बच्चों बच्चों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं PHYSICS के GAURANTEED QUESTIONS के बारे में, है ना। देखो सबसे IMPORTANT वीडियो है ये मेरे पूरे ईयर का। यार इस वीडियो में इतनी मेहनत लगी है, सीरियसली बता रहा हूँ। चलो जल्दी से देखो, यहाँ पर स्क्रीन पर दिख गए। चलो जल्दी से पहले मैं इनके बारे में बताता हूँ, है ना, उसके बाद में बताऊंगा इसको बनाने के लिए हमने किस किस बुक का यूज करा और क्या क्या करा है, ठीक है। ये सब वीडियो के लास्ट में देखना हो तो देखना, नहीं तो सारी चीजें वो देखो पहले जो आपके एग्जाम के काम की है, ठीक है। टाइम वेस्ट मत करो ज्यादा। चलो दिख रहे हैं होंगे ये सारे क्वेश्चन दिख रहे हैं ना। देखो तीन तरह के सर्कल दिख रहे होंगे, ठीक है। पहला कौन सा, ब्लू वाले सर्कल दिखाई देगा। ब्लू वाले सर्कल बच्चे वो वाले क्वेश्चन हैं जो इतने इजी, इतने इजी, इतने इजी हैं जिन्हें सिर्फ आपको क्या करना है, फॉर्मूला लगाना है और करना है, समझ गए। तो ब्लू वाले सर्कल्स वाले जो क्वेश्चन है वो हर बच्चे को करने हैं, हर बच्चे को, चाहे उसे पास होना हो चाहे उसे टॉप करना हो, सबको करने हैं, बेसिक करना ही करना है। सेकंड जो आपको दिखाई दे रहा होगा ये वाला, समझ गए ना, रेक्टेंगल वाला या स्क्वायर वाला। बच्चे रेक्टेंगल और स्क्वायर वाले QUESTIONS बहुत IMPORTANT हैं, लेकिन उन QUESTIONS को करने के लिए टाइम यूटिलाइज होता है, कंसेप्ट यूटिलाइज होता है, समझ गए। प्रॉपर पहले से थोड़ा सा कंसेप्चुअल आना चाहिए। तो वो QUESTIONS आप तब करो जब आपके ये सब चीजें कंप्लीट हो चुके हो, ठीक है। सर जी बोर्ड पे क्या है, ये सब क्या है, ये सब समझाऊंगा, अभी पूरा समझाने वाला हूं, समझ गए। चलो थर्ड देखो, थर्ड IMPORTANT सर्कल्स हैं। इतने सारे पेपर देखने के बाद करीब करीब वीडियो इतना लेट हो गया, उसके लिए तो पहले बहुत सॉरी। और लेट क्यों हुआ आपको समझ में आ ही गया होगा, मेहनत कितनी हुई है, ठीक है, आप समझ लो। ये थर्ड वाले हैं ना, ये हाईलाइटेड सर्कल, ये सर्कल वाले क्वेश्चन कभी भी ऐसा नहीं हुआ जो नहीं आया हो। ये QUESTIONS GAURANTEED है, आना ही आना है, और बिल्कुल ऐसे ही छपके। और ये बहुत कम है, मुश्किल से टेन QUESTIONS होंगे जिन पर डबल ट्रिपल सर्कल है। तो मतलब तो समझ ही गए होंगे डबल ट्रिपल सर्कल का, गलती से भी छोड़ के नहीं जाना है। नहीं समझ में आए सर तो क्या करें, तो याद कर लो, रट सकते हो तुम, कोई परेशानी नहीं है। वहां पर सेम क्वेश्चन आएगा, सेम छापना है, समझ गए। तो ये समझ में आ गया कौन कौन से QUESTIONS क्या है। ब्लू वाले हर बच्चे को करने हैं, ब्लू पूरे होते हैं, उसके बाद ट्राइंगल, वो रेक्टेंगल, समझ गए। और रेक्टेंगल या स्क्वायर वाले खत्म होते हैं वो, और जो थर्ड वाले हैं वो तो समझ में आ गए ना कौन से, ट्रिपल वाले, वो तो जरूरी जरूर करने हैं। क्लियर है। चलो भाई, अच्छा सर अगर हम वो रेड वाले छोड़ दें, मतलब ये वाले, तो नुकसान हो जाएगा। नुकसान तो इतना नहीं होगा, लेकिन ब्लू वाले अगर कर लेते हो तो फिर जरूर करवाना, समझ गए। ये आपका क्या है पार्ट वन का, ठीक है। देखो यार बहुत मेहनत लगी है, तो करीब 24 आवर्स कंटिन्यूअस सिर्फ एक ही लग जाएगा, समझ गए ना, सिर्फ एक क्वेश्चन ही क्वेश्चन में लगे हैं। तो पार्ट वन पूरा तैयार है, पार्ट टू मुश्किल से ट्वेल्व आवर्स के अंदर आपको चैनल पे मिल जाएगा। पार्ट वन का मैं आपको समझा देता हूं, सुनो।
भैया हमको 90 स्कोर करना है और भैया हमको पास होना है। 90 स्कोर वाले और पास होने वाले दोनों, ये बात तो सुनो। चैप्टर वन, चैप्टर टू आठ मार्क्स के हैं, चैप्टर थ्री पूरा सात मार्क्स का, फोर और फाइव आठ के, और ये समझ गए आठ के, और ये कौन सा थ्री या फोर मार्क्स का। बातें समझना एक एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन है यार इस टाइम कि हम पढ़े हैं तो कैसे पढ़े, कहां से पढ़े हैं ना। एक एक चीज जो मैं बताऊंगा इसके अलावा कुछ भी सही नहीं है। सही बता रहा हूं भाई साहब, जितनी मेहनत हम लोगों ने करी है ना इस कंटेंट पर, मैं बता रहा हूं पूरी यूट्यूब पर कोई नहीं कर सकता है। लिख के ले लेना इस बात को। Electric field, half CV square, dielectric slab, ये समझ आ गया होगा कि मैं किस चीज की बात कर रहा हूं कि चैप्टर वन के सिर्फ ये DERIVATION करने हैं, कोई DERIVATION नहीं करना। और चैप्टर टू पोटेंशियल कैपेसिटेंस के सिर्फ ये DERIVATION करने, एक भी नहीं करना एक्स्ट्रा। चैप्टर थ्री के मीटर ब्रिज और पोटेंशियल पोटेंशियोमीटर के अलावा कुछ कोई DERIVATION रटना मत, कुछ नहीं। चैप्टर फोर के बायो सावर्ट्स लॉ प्रूफ करो, एक्सियल पॉइंट वाला प्रूफ करो, और एम्पियर सर्किट लॉ के सोलेनॉइड टोरोइडल दोनों अच्छे से याद करो। मैग्नेटिज्म एक ऐसा चैप्टर जहां पर मतलब समझ सको ना, चैप्टर जहां पर यही नहीं पता कि है क्या है, तो चैप्टर फाइव और चैप्टर एट आप जल्दी से देखो कुछ नया देखा। चैप्टर फाइव और चैप्टर एट में हम एनसीईआरटी को नहीं छूने वाले। चैप्टर फाइव और चैप्टर एट के लिए, सॉरी चैप्टर कौन सा है, हाँ ठीक है, फाइव और एट के लिए, दोनों के लिए मैंने अलग तरीके के QUESTIONS यूज करे हैं, चैप्टर वाइज प्रीवियस ईयर से, ठीक है। इनमें से भी छांट छांट के एक एक IMPORTANT क्वेश्चन ढूंढा है, तो यही वाले QUESTIONS करने हैं इन दोनों में पूरे विश्वास के साथ, इसके अलावा कुछ नहीं आएगा। बहुत इजी QUESTIONS हैं और सिंपली मैं बताऊं ना, इनमें कोई कंसेप्चुअल नहीं है, कोई न्यूमेरिकल नहीं है, कोई भी कैसा DERIVATION नहीं है, सिर्फ और सिर्फ क्या है, मुश्किल से टेन टू फिफ्टीन क्वेश्चन इसके हैं, टेन क्वेश्चन इसके हैं। बिल्कुल आंख बंद करो, याद करो, GAURANTEED आएंगे। अब आता है इंडक्शन। इंडक्शन में एसी जनरेटर अच्छे से पढ़ो, अच्छे से समझ गए ना, पूरा फ्लेमिंग्स का लेफ्ट हैंड रूल लगाओ, इंड्यूस करंट पहचानो, हर चीज पहचानो आप। अल्टरनेटिंग करंट में कुछ भी मत करना न्यूमेरिकल के अलावा, न्यूमेरिकल पे फुल्ली फोकस, रेजोनेंस वाले समझ गए, क्वालिटी फैक्टर वाले वो निकालना, इंपीडेंस निकालना, ये सब चीजें जरूरी हैं। तो डेरिवेशंस ये रहे, इसके अलावा कुछ नहीं। नंबरिंग पता चल गई, एक से लेकर कहां तक, यहां तक चैप्टर देखो, देखो कहां तक, यहां तक एनसीईआरटी वाले, ये भी एनसीईआरटी वाले, ये सिर्फ प्रीवियस ईयर जो चैप्टर है इसमें टिक लगाया वो वाले। भैया विश्वास क्यों करें आपकी बात पर, अगर कोई और ऑप्शन है जरूर चुनना, लेकिन कोई ऑप्शन नहीं है, बहुत ज्यादा टेंशन में हो, ठीक है, तो यही बेस्ट ऑप्शन है। समझ आ गई बात या नहीं? अच्छा ठीक है, अगर हम चलो विश्वास करके एक दो चैप्टर पढ़ लें और फिर क्वेश्चन लगाएं तो निकलेंगे। Let's try, जल्दी से इस वीडियो के बाद ट्राई करो कोई भी दो, समझ गए ना, दो वीडियो के बाद। और भैया अगर हमें ये क्वेश्चन ही नहीं आए फिर सुनो, जिन लोगों को पास होना उन लोगों के लिए बहुत मेहनत करी है। किस चीज पर मेहनत करी है ध्यान रखना। पहली चीज, आप लोगों को यार ये वाले QUESTIONS करने में दिक्कतें आएंगी, मुझे पता है, क्योंकि जब आपको कंसेप्ट नहीं पता, कुछ नहीं पता है ना, तो आपके लिए वेबसाइट पर वेबसाइट पर एक पूरा कोर्स मैंने डाला है, ठीक है, फुल कोर्स है जिसमें ये सब का भी सब कुछ मिल जाएगा। समझ में आ गई बात यानी एक फुल कोर्स जिसे आप ज्वाइन करो और जिसके बाद ये सब कुछ GAURANTEED पास है, GAURANTEED मतलब ये सब में दिक्कत आती है तो वहां पर सबसे बेस्ट सोल्यूशन होगा, समझ गए। अब सेकंड चीज, पता है प्रीवियस ईयर की बात बताता हूं पहले। प्रीवियस ईयर CHEMISTRY के QUESTIONS डाले थे, ठीक है, उसके पीछे भी सिमिलर मेहनत करी थी इतनी ही, और उस QUESTIONS के नीचे वाले कमेंट्स में जो थे ना अच्छे अच्छे कमेंट्स, वो वाले नहीं जो कुछ एग्जाम से पहले थे, एग्जाम के बाद जो फीडबैक था वो देखो। इस फीडबैक के बाद समझ में आ रहा होगा कि सेम टू सेम छपे QUESTIONS आते हैं, समझ गए ना। और उसके पीछे रीजन यही है कि हम लोग बहुत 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 सर्च करते हैं एक एक QUESTIONS को, हर तरह के बेस थ्योरम, कंडीशनल प्रोबेबिलिटी लगा के कौन सा QUESTIONS कितने टाइम्स आया, सब कुछ करके फिर निकले, ठीक है, समझ गए। और IMPORTANT चीजें बताता हूँ, सारे वीडियोस आएंगे इसी तरीके से, ठीक है। इस पार्ट टू का वीडियो बारह घंटे में एक वीडियो बहुत IMPORTANT डालने वाला हूं मैं, जिसमें मैं आपको फाइव सुपर ट्रिक्स बताने वाला हूं, ऐसी हेल्पफुल ट्रिक्स जो शायद आपको पता चल जाए ना तो बहुत बेटर हो जाएंगे मार्क्स, समझ गए। और वो बच्चे जिनको टॉपर बनना है वो फाइव ट्रिक्स जरूर देखना, जरूर मतलब जरूर, समझ गए भैया। वो नहीं देखोगे ना तो हो सकता है यार पांच से दस मार्क्स ऐसे ही खिसक जाएंगे, ठीक है। और इस डिस्क्रिप्शन के नीचे जरूर चेक करना, एक एक चैप्टर के मैंने सारे क्वेश्चन पीडीएफ में डाले हैं, टक सीना दबाना है, सीधे डाउनलोड हो जाएंगे। आज से ही तैयारी स्टार्ट करनी है। क्लियर हो गई बात या नहीं हो गई, ठीक है। कोई भी डाउट होगा कमेंट सेक्शन में बताना। इसके बाद पार्ट टू का वीडियो आ रहा है, इसके बाद फाइव सुपर ट्रिक्स आ रही है, ठीक है। और सारे वन शॉट, सारे रिवीजन वीडियोस देखने हो तो आप मेंबरशिप ज्वाइन करो और सब कुछ मिल जाएगा। और इस वीडियो को शेयर करना यार, ठीक है, प्लीज यार दबा के, मतलब एक एक बच्चे तक पहुंचा देना जिसको PHYSICS की टेंशन होती है। सीरियसली PHYSICS में हर बच्चे को बहुत ज्यादा टेंशन होती है। मैं नहीं चाहता हूं देश में एक भी बच्चा ऐसा रहे जिसको ये सब चीजें नहीं पता चले बोर्ड से पहले, ठीक है। ये आपकी जिम्मेदारी है, एक एक बच्चे को आप व्हाट्सएप, फेसबुक, स्कूल ग्रुप, हर जगह आप इस वीडियो को फैला दोगे, ठीक है। चलो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जल्दी से जल्दी, तब तक के लिए बाय बाय। मस्त रहो, खुश रहो और तैयारी करो मस्त, ठीक है। चलो बाय।